bank ने paytm Payments Bank को मोहलत देते हुए प्रतिबंध की जो तारीख है उसको 29 फरवरी से बढ़ाकर 15 मार्च अब कर दिया है। अब RBI ने पेटीएम से जुड़े सभी सवालों का FAQ जारी किया है, यानी ऐसा दस्तावेज जहां पर आपके तमाम सवालों के जवाब आपको दिए जाएंगे। वहीं पेटीएम ने मर्चेंट पेमेंट सेटलमेंट के लिए axis bank के साथ पार्टनरशिप भी कर ली है। इस खबर को आइए समझते हैं पूरी तरह से। सहयोगी अनुराग शाह मेरे साथ जुड़ गए हैं। अनुराग, FAQs जारी किया गया है RBI की तरफ से और जो मोहलत है वो भी बढ़ा दी गई है। बताएं किस तरह से जो paytm Payment Bank का इस्तेमाल करते हैं उनके लिए ये खबर के मायने क्या है, बताएं।
रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा paytm Payment Bank से जुड़ा हुआ FAQ जारी किया गया है, यानी paytm Payment Bank से जुड़ी हुई हर सवाल का जवाब दिया गया है। पॉइंट बाय पॉइंट RBI ने सफाई जारी की है। RBI ने जो प्रतिबंध की सीमा है उसको, जिसकी जो डेडलाइन थी वो 29 फरवरी से बढ़ा के 15 मार्च कर दी है और 15 मार्च के बाद अगर आपका paytm Payment Bank है तो वहां से आप IMPS ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे, UPI ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे। Paytm Payment Bank से जुड़ी हुई जो भी सर्विस है, अगर आपकी क्यूआर कोड है या फिर UPI साउंड बॉक्स है या फिर मशीन है, तो वहाँ पर 15 मार्च के बाद पैसा जमा नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर उस पेमेंट बैंक के अंदर अगर पैसा जमा है, 15 मार्च के बाद उसे आप खर्च कर सकते हैं, आप ट्रांसफ़र करा सकते हैं, या फिर रिफंड मांग सकते हैं। ये रिजर्व बैंक ने अपनी सफाई में कहा है। अगर पेटीएम से जुड़ा हुआ आपका फास्टैग कार्ड है या फिर पेटीएम से जुड़ा हुआ आपका एनसीएमसी मोबिलिटेशनल नहीं होगा, यहाँ पर भी पैसा जमा नहीं हो पाएगा। जितना भी पैसा रहा होगा उसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका आप रिफंड ले सकते हैं, उसको किसी और वॉलेट में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। RBI ने सुझाव दिया है कि अगर आप पेटीएम का फास्टैग इस्तेमाल करते हैं या फिर आप पेटीएम का वॉलेट या एनसीएमसी कार्ड इस्तेमाल करते हैं तो आप नए विकल्पों के बारे में सोचें। ओटीटी सब्सक्रिप्शन है या फिर आपके पास आपकी Paytm Payment Bank से आपका ईएमआई डिडक्ट होता है, वहाँ भी रिजर्व बैंक ने कहा है कि जित 15 मार्च के बाद जितनी भी पैसे उसमें पैसे उसमें जमा होंगे वो आप खर्च कर पाएंगे। लेकिन अभी से ही जो उपभोक्ता हैं उन्हें विकल्प के बारे में सोचना चाहिए, अपने ओटीटी प्लेटफॉर्म के सब्सक्रिप्शन या फिर अपने ईएमआई के बारे में वो किसी और बैंक से उसे लिंक करा दिए, RBI ने अपनी सफाई में कहा। इसके अलावा UPI Paytm Payment Bank के अलावा किसी और बैंक से जुड़ा हुआ है, वहाँ पर आप वहाँ ट्रांजैक्शन आप कर पाएंगे। आपका जो QR code, sound box, Paytm machine, payment machine है वो किसी किसी भी और बैंक से जुड़ी हुई है तो वहाँ पर भी आप ट्रांजैक्शन में दिक्कत नहीं आएगी। तो पेटीएम से जुड़े हुए हर सवाल का जवाब जो है सफाई के तौर पे, FAQs के तौर पे रिजर्व बैंक के द्वारा दिया गया है।
हम्म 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 बिल्कुल, शुक्रिया अनुराग तमाम जानकारी हमें देने के लिए। और।